हेलो दोस्तों, welcome to Success Dreamers The Avengers. Education से जुड़ी हुई कोई भी वीडियो देखने के लिए Subscribe कीजिए हमारे चैनल को और लेटेस्ट अपडेट्स सबसे पहले पाने के लिए अभी दबाइए बेल आइकन को।
Hello friends, welcome to Success Dreamers The Avengers. और आज हम करने वाले हैं आपका मैक्रो इकोनॉमिक्स का chapter number 4 measurement of national income का पार्ट 1। तो बच्चों, सबसे पहले तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि जो चैनल पे पहली बार आए हैं और जो वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो प्लीज़ से चैनल को Subscribe कर दीजिए, क्योंकि हमारा एक टारगेट है कि हमें इस साल के एंड तक अपने सब्सक्राइबर को बढ़ा के 10,000 कर लेना है। आई होप आप हमारा सपोर्ट करेंगे और जो है चैनल को Subscribe करेंगे। इसके साथ साथ मैं भी पूरी कोशिश करूँगा कि मैं आपको एजुकेशन के थ्रू आपके टारगेट्स अचीव करने में हेल्प करूँ। So we should support each other to get our targets achieved. ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं अपने चैप्टर की। तो बच्चों, मेजरमेंट ऑफ national income जो है उसका पार्ट 1 जो मैं आपको करा रहा हूँ। तो सबसे पहले तो हम इनकम की बात करते हैं कि जो इनकम होती है, ठीक है, आय जो होती है वो कैसे जनरेट होती है। तो जो हमारा पहला स्टेप होता है, मतलब सबसे पहले होता है क्या है, सबसे पहले तो भाई प्रोडक्शन होता है। प्रोडक्शन, प्रोडक्शन को हम कहते हैं आउटपुट जनरेशन। तो सबसे पहले कोई भी फर्म जो होती है वो किसी भी चीज़ का प्रोडक्शन करती है, है ना। अ, अ, वो प्राइमरी सेक्टर का हो सकता है, सेकेंडरी सेक्टर का हो सकता है या सर्विस सेक्टर का भी हो सकता है, जिसे हम कहते हैं टर्शियरी सेक्टर। ठीक है, उसके बाद जब प्रोडक्शन होता है तो जो बच्चों फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं ना, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन जिसे हम कहते हैं लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर, उनको क्या मिलता है? उनको मिलती है फैक्टर इनकम। फैक्टर इनकम क्या हो सकती है? रेंट हो सकता है, प्रॉफिट हो सकता है, वेजेस हो सकते हैं या फिर इंटरेस्ट भी हो सकता है, है ना, जिसे हम कहते हैं आपका किराया या वेतन या लाभ या ब्याज। अब जब इनके पास फैक्टर इनकम आई तो वो क्या करेंगे? थर्ड स्टेप में बच्चों क्या करेंगे? अब उन्होंने पैसे कमा लिए, उसके बाद वो क्या करेंगे भाई, इसको खर्च करेंगे, जिसे हम कहते हैं expenditure on final goods and services. अब इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद वो जो पैसे थे, है ना, जो आपके फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को मिले थे, मतलब जो उत्पादन के साधन आप देते हैं, ठीक है, जैसे मान लीजिए किसी वर्कर को जो पैसे मिले वो पैसे उसने क्या करे, खर्च कर दिए, तो वो पैसे वापस कहाँ पे पहुँच जाएंगे? वो पैसे वापस प्रोड्यूसर के पास पहुँच जाएंगे, है ना। तीसरे स्टेप में ये होगा। तो बेसिकली जो इनकम जनरेशन हो रहा है वो तीन फेजेस में हो रहा है। इसीलिए हमने क्या करा बच्चों, हमने नेशनल इनकम को कैलकुलेट करने के लिए जो है तीन स्टेप बना दिए। ठीक है, तो तीन मेथड्स हमने बना दिए एक्चुअली।
तो जो हमारा पहला मेथड है बच्चों, वो कौन सा मेथड कहलाया? प्रोडक्शन से रिलेटेड, जिसे हम कहते हैं Valueaddedmethod, ठीक है, हिंदी में कहते हैं मूल्य वृद्धि विधि। जो हमारा दूसरा मेथड है उसे हम कहते हैं क्या? उसे हम कहते हैं Incomemethod. Incomemethod मीन्स आय विधि। और जो तीसरा मेथड है हमारा बच्चों, उसे हम कहते हैं Expendituremethod. Expendituremethod मतलब हमको क्या कहना है उसे, उसे हम कहते हैं व्यय विधि। तो बेसिकली आपको ये तीन मेथड्स ही इस चैप्टर में करने होते हैं अच्छी तरह से, क्योंकि इसमें से आपका एक सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन पेपर में कंपलसरीली आना है, मतलब आता ही आता है। तो अगर आप वो तीन मेथड अच्छे से कर लेते हैं तो सिक्स मार्क्स जो है वो आपके नंबर्स में जुड़ जाएंगे। इसीलिए इकोनॉमिक्स में जो है आपके नाइन्टी प्लस स्कोर करना बहुत आसान होता है, क्योंकि आप ऐसे छोटे-छोटे चीज़ें जो सर्टेन है उनको अच्छे से कर लेते हैं तो आपके कुछ मार्क्स सिक्योर हो जाते हैं, ठीक है। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं फ्रेंड्स इसका जो पहला मेथड है Valueaddedmethod, उसको अच्छे से डिटेल में, ताकि आपको पहला मेथड जो है आज की क्लास में अच्छे से क्लियर हो जाए। ओके फ्रेंड्स, चलिए बात करते हैं Valueaddedmethod की कि Valueaddedmethod होता क्या है, ठीक है। तो Valueaddedmethod मतलब इसे हम हिंदी में कहते हैं मूल्य वृद्धि विधि, ठीक है। तो सबसे पहले हम इस वर्ड पर आते हैं ना, वैल्यू एडेड। वैल्यू एडेड का मतलब क्या होता है, आपसे अगर पूछा जाए वैल्यू एडेड क्या होता है, ठीक है। किसी भी चीज़ की जब वैल्यू बढ़ जाती है तो उसे ही कहते हैं हम वैल्यू एडिशन। अब वैल्यू एडिशन क्या है, एग्जाम्पल के लिए भाई मान लीजिए कि आपने जो है अगर आटा लिया, ठीक है, अगर आपने आटा लिया और आटे से आपने ब्रेड बना दी, तो उसका रिजल्ट क्या होगा, वैल्यू एडिशन। आपने उसकी वैल्यू में कुछ वृद्धि कर दी। आपने क्या लिया, दही लिया, दही से लस्सी बना दी, वो क्या कहलाएगा, वैल्यू एडिशन। आपने कहने के लिए आम लिए, आम से आपने क्या करा, आम से आपने अचार बना दिया, वो क्या कहलाएगा, वैल्यू एडिशन। अगर आपने अंगूर लिए, अंगूर लिया आपने, ठीक है, अंगूर से आपने क्या करा, दारू बना दी, लीकर बना दी, तो ये क्या कहलाएगा, ये क्या कहलाएगा आपका वैल्यू एडिशन। मतलब कोई भी चीज़ अगर आप लेते हो और उसकी वैल्यू बढ़ा देते हो बच्चों, है ना, तो उसी को कहा जाता है वैल्यू एडिशन। ठीक है, अब ये जो मैंने आपको सारी चीज़ें बताई, ब्रेड, लस्सी, अचार, लीकर, ये सारी चीज़ें कहलाती है आपके फाइनल प्रोडक्ट, है ना। और यहाँ पे ये सारी चीज़ें क्या कहलाएगी, ये सारी चीज़ें कहलाती है इंटरमीडिएट प्रोडक्ट्स। तो जब आप किसी फाइनल प्रोडक्ट को इंटरमीडिएट प्रोडक्ट से कन्वर्ट कर देते हो तो उसे कहते हैं वैल्यू एडिशन। एग्जाम्पल के लिए भाई आपका आटा था आठ रुपये किलो, आपने उससे ब्रेड बना दी दस रुपये की, तो वैल्यू एडिशन कितना हो गया, दस रुपये में से हमने माइनस कर दिया आठ रुपये, दो रुपये। आपने दही से लस्सी बना दी, आपने दस रुपये का दही खरीदा, उसे दस उसे बीस रुपये की आपने लस्सी बना दी, तो वैल्यू एडिशन कितना हो गया, दस रुपये। तो कोई भी चीज़ आप लेते हो as raw material, as intermediate product, कच्चा माल, और उसको फाइनल प्रोडक्ट में तैयार कर देते हो, तो उसी को कहते हैं वैल्यू एडिशन। I think आपको वैल्यू एडिशन का कॉन्सेप्ट बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो अब क्या करते हैं हम, हमारी जो इकोनॉमी होती है ना, हमारी जो इकोनॉमी होती है उसमें तीन सेक्टर होते हैं, प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और टर्शरी सेक्टर। हम देखते हैं कि तीनों सेक्टर ने कितना वैल्यू एडिशन करा और उन तीनों सेक्टर्स की वैल्यू एडिशन को हम ऐड करके क्या निकाल लेते हैं, अपनी जीडीपी एमपी। तो अब देखिए, अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम क्या करते हैं इस मेथड में, सबसे पहले हम निकालते हैं जीडीपी एट एमपी। वो निकालने के लिए value added by primary sector, PS का मतलब primary sector, value added by secondary sector plus value added by tertiary sector. Primary sector, secondary sector और टर्शरी सेक्टर। तो बच्चों अब भैया आपने निकाल दिया जीडीपी एमपी। अब जीडीपी एमपी के बाद सेकंड स्टेप क्या होगा, सेकंड स्टेप होगा आपका NDP at FC. NDP at FC मतलब net domestic product at factor cost, जिसको बच्चों हम कहते हैं डोमेस्टिक इनकम। और डोमेस्टिक इनकम कैसे निकालते हैं हम, वो निकालने के लिए हम क्या करते हैं, हम लेते हैं बैलेंसिंग का इस्तेमाल। जीडीपी एमपी लिया, इसमें से डेप्रिसिएशन माइनस करा और इसमें से माइनस कर दिया एनआईटी, जो मैंने आपको पिछले चैप्टर में करा रखा है बैलेंसिंग वाले में। अगर आपको इसमें प्रॉब्लम आ रही है तो बैलेंसिंग वाला चैप्टर आप देख सकते हैं, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। इसके बाद हम निकालते हैं एनएनपीएफसी। एनएनपीएफसी मतलब जिसे हम कहते हैं नेशनल income. National income निकालने के लिए बच्चों हम क्या करेंगे, एनडीपीएफसी लेंगे, उसमें एनएफआईए ऐड कर देंगे, तो ये हो जाएगा आपका क्या बच्चों, क्या कहते हैं, नेशनल इनकम कैलकुलेट। तो ये तीन स्टेप का खेल है। पहले आपको निकालना है जीडीपी एमपी, फिर जीडी एनडीपीएफसी, फिर एनएनपीएफसी। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ आती है, अभी तो हम फॉर्मूलों पे ही हैं, अभी मैं आपको क्वेश्चन भी बताऊंगा, प्रैक्टिकल्स भी बताऊंगा, आप सब्र बना के रखिए, अच्छे से चैप्टर को पढ़ते जाइए, फॉर्मूलों को नोट करते जाइए, ठीक है। अब मेन प्रॉब्लम आती है कि वैल्यू एडिशन कैसे निकाला जाए, है ना। तो बच्चों को वैल्यू एडिशन निकालने में प्रॉब्लम आती है क्योंकि वैल्यू एडेड आपको ऐसा का ऐसा नहीं दिया होगा। अगर दिया हो तो बहुत अच्छी बात है क्योंकि आप तीनों को जोड़ लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो मेन हमारे सामने इशू क्या आता है, मेन हमारे सामने इशू ये आता है बच्चों कि वैल्यू एडेड कैसे निकाली जाती है। तो वैल्यू एडेड जो है उसको निकालने के लिए हम क्या करते हैं, हम एक छोटा सा फॉर्मूला इस्तेमाल करते हैं, value of output minus intermediate consumption, ठीक है। अब कभी-कभी क्या होता है कि भाई जो वैल्यू ऑफ आउटपुट है वो आपको नहीं दिया होता, वैल्यू ऑफ आउटपुट, ठीक है। वैल्यू ऑफ आउटपुट को हिंदी में कहते हैं उत्पादन का मूल्य, इंटरमीडिएट कंजम्पशन मतलब मध्यवर्ती उपभोग। वैल्यू ऑफ आउटपुट आपको नहीं दे रखा हो तो आपको एक काम करना है, सेल्स लेना है और इसमें ऐड कर देना है चेंज इन स्टॉक। अब अगर आपको by chance change in stock भी ना दिया हो, चेंज इन स्टॉक आपको ना दिया हो तो आपको क्या कर देना है, क्लोजिंग स्टॉक को माइनस कर देना है, सॉरी क्लोजिंग स्टॉक में से ओपनिंग स्टॉक को आपको माइनस कर देना है। तो इस तरह से वैल्यू एडेड निकालने के लिए भी आपको एक प्रोसेस को फॉलो करना पड़ता है, ठीक है। आपको value added as it is नहीं दी रहेगी, उसके लिए भी आपको एक प्रोसेस जो है वो क्या कहते हैं फॉलो करना पड़ेगा, तब आपकी वैल्यू एडिशन निकलेगी। आपको छो-, छोटी-छोटी चीज़ें बच्चों आपको दिमाग में रखनी होती है। सबसे पहली चीज़ क्या दिमाग में रखनी होती है कि जो आपका चेंज इन स्टॉक है ना, चेंज इन स्टॉक का एक और नाम होता है, उसे हम कहते हैं इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट, ठीक है। तो ये आपको समझ में आया जो मैंने आपको फॉर्मूला बताया सारा, अ, नेशनल इनकम निकालने का और वैल्यू एडेड निकालने का क्या प्रोसेस होता है। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पे मैंने आपके लिए क्वेश्चन ड्रॉ करा, ठीक है, Valueaddedmethod के ऊपर, ठीक है। इस मेथड में आपको क्या निकालना है, क्वेश्चन में बोला गया है calculate the value of GDP MP. तो क्वेश्चन में अभी आपको नेशनल इनकम नहीं निकालनी, इसी क्वेश्चन में हम थोड़ा सा एक्सटेंशन करेंगे, बट अभी तो मैं आपको जीडीपी एमपी पर ही लेके जाता हूँ। यहाँ पे आपको क्या क्या दे रखा है, value added by primary sector PS, value, value of output secondary sector, sales by tertiary sector, change in stock tertiary sector, intermediate consumption of all three sectors, ठीक है। तो मैंने आपको अभी अभी क्या बताया था कि भाई जीडीपी एमपी निकालने के लिए आपको क्या करना है, value added by primary sector, value added by secondary sector, value added by tertiary sector, ठीक है। प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और टर्शरी सेक्टर की वैल्यू एडिशन को आपको ऐड कर देना है। तो भाई अब देखो value added by primary sector आपको गिवन है 2000 प्लस प्लस, ठीक है, value added by secondary sector. अब यहाँ पे आपको सेकेंडरी सेक्टर की वैल्यू एडिशन नहीं दे रखी, लेकिन मैंने आपको बताया था वैल्यू एडिशन कैसे निकालते हैं, value of output minus intermediate consumption, है ना। तो देखिए वैल्यू ऑफ आउटपुट दे रखा है सेकेंडरी सेक्टर का 1000 माइनस इंटरमीडिएट कंजम्पशन, यहाँ लिखा है ना intermediate consumption of all three sectors, primary का, सेकेंडरी का और टर्शरी का, तो इसमें से माइनस कर दिया, plus value added by tertiary sector, tertiary sector के लिए सेम फॉर्मूला है, value added is equal to value of output, value of output minus intermediate consumption. लेकिन आपको यहाँ पे वैल्यू ऑफ आउटपुट अगर ना दे रखा हो तो उसके लिए भी एक फॉर्मूला होता है, वो होता है sales plus change in stock. तो यहाँ पे पहले सेल्स लेंगे, सेल्स है 1500 प्लस चेंज इन स्टॉक दे रखा है यहाँ पे 400 माइनस इंटरमीडिएट कंजम्पशन 300, है ना। तो इसको हमने ऐड कर देना है 2000 प्लस में 800 और 1900 में से आपके यहाँ पे 300 जाएंगे तो कितने बचेंगे 1600। तो इसको हमने ऐड कर देना है 2800, 2800 और एक हज़ार, अड़तीस सौ, अड़तीस सौ और छः सौ, यहाँ पर आ जाएगा 4400। ये हो गया आपका जी डी पी एम पी दो हज़ार, दो हज़ार आठ सौ, दो हज़ार आठ सौ और एक हज़ार, आपके अड़तीस सौ, अड़तीस सौ और छः सौ, चवालीस सौ। तो इस तरह से आपका क्या निकल जाएगा जी डी पी एम पी। तो ये जो मैंने आपको अभी क्वेश्चन कराया, ये सिर्फ मैंने आपको क्यों कराया, ताकि मैं आपको अभी सिर्फ फॉर्मूले किस तरह से अप्लाई करने होते हैं ये बता सकूं, ठीक है। तो ये बच्चों हमारा पहला पार्ट था। अब जो इसका नेक्स्ट पार्ट करेंगे उसमें हम Valueaddedmethod के आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करवाएंगे सिर्फ, क्योंकि आपने फॉर्मूले तो मैंने आपको इस पार्ट में सारे अच्छे से बता दिए कि किस तरह से यूज़ होते हैं, क्या फॉर्मूले होते हैं। अब जब नेक्स्ट पार्ट में आपको इसका बना के दूंगा सेकंड पार्ट, तो उसमें हम क्या करेंगे, सिर्फ फॉर्मूलों पे फोकस नहीं करेंगे, सिर्फ प्रैक्टिकल्स करेंगे, ठीक है। तो इस पार्ट के सारे फॉर्मूले नोट कर लीजिए और नेक्स्ट पार्ट में जल्दी अपलोड कर दूंगा। Thank you.